नमस्कार, मैं हूं पंकज झा और आप मेरे साथ देख रहे हैं UNCUT. बात यूपी की UNCUT में तो आखिरकार शर्मा जी कट ही गए। पता नहीं क्या क्या नहीं सोचा था, बहुत सारे ख्वाब थे, बहुत तरह तरह की खबरें आ रही थी। कहाँ तो चले थे शर्मा जी डिप्टी सीएम बनने और बन गए यूपी में bjp के प्रदेश उपाध्यक्ष। कहने के लिए वो प्रदेश उपाध्यक्ष हैं, अध्यक्ष के बाद दूसरे नंबर की कुर्सी कहते हैं, लेकिन काम कुछ भी नहीं। वो एक पुरानी कहावत है ना, बंद मुट्ठी लाख की, खुल गई तो खाक की। जब तक शर्मा जी के बारे में तमाम तरह की खबरें आ रही थीं, बहुत कुछ कहा जा रहा था, तब तक बहुत तरह के कयास लगाए जा रहे थे कि यूपी में मंत्रिमंडल विस्तार हो सकता है, योगी सरकार में शर्मा जी को जगह मिल सकती है। शर्मा जी इसीलिए महत्वपूर्ण थे और उनका जलवा था क्योंकि वो प्रधानमंत्री narendra modi के साथ उनका सालों का रिश्ता था, है भी। उन्हें पीएमओ वाले शर्मा जी कहा जाता है यूपी में। लेकिन राजनीति के मर्म को, या फिर यूं कह लें कि यूपी की राजनीति के नब्ज को पकड़ नहीं पाए शर्मा जी। वैसे भूमिहार जाति के हैं शर्मा जी, बहुत लोग उन्हें ब्राह्मण भी समझ लेते हैं या मान लेते हैं। शुरुआत में यही कहा भी गया। मऊ के रहने वाले हैं शर्मा जी। और शर्मा जी को जब प्रदेश उपाध्यक्ष बनाया गया तो इस फैसले से एक बात तो साफ हो गया है कि यूपी में वाह योगी जी, यानी bjp के लिए तो कम से कम यही बात है, वाह योगी जी। और इसीलिए देखिए bjp के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह आजकल जहां भी जाते हैं योगी जी वाह ही करते हैं। योगी जी की तारीफ में छोटी सी चालीसा कह सकते हैं, हनुमान चालीसा तो कई पन्नों की है, वो छोटी सी चालीसा पढ़ते हैं। योगी जी बहुत ईमानदार हैं, योगी जी ने बहुत अच्छा काम किया कोरोना काल में। लेकिन वाकई में यूपी में bjp में आखिर हो क्या रहा है, चल क्या रहा है, ये किसी की समझ से परे है। दूसरी तरफ एक और हैं डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य, वो तीन सौ पार का नारा फिर दे रहे हैं। मुझे याद है पांच साल पहले भी उन्होंने यही नारा दिया था, आज भी वो ये नारा दे रहे हैं। लेकिन इस बार कहने का अंदाज थोड़ा अलग है, क्योंकि इस बार वो बात करते हैं केंद्रीय नेतृत्व की। जब उनसे सवाल पूछा जाता है कि किस चेहरे पर यूपी का चुनाव लड़ा जाएगा, तो वो ये नहीं कहते कि yogi adityanath के चेहरे पर चुनाव लड़ा जाएगा। वो ये कहते हैं कि केंद्रीय नेतृत्व ये तय करेगा और यही परंपरा भी है। और कोई इन्होंने ये बात उनके मुंह से निकल नहीं गई, पिछले हफ्ते दस दिनों से वो लगातार ये बात कह रहे हैं। वो आगरा जाते हैं, वो झांसी जाते हैं, वो लखनऊ में अपने घर पर रहते हैं, हर बार यही बात कहते हैं। तो जब ये बात कहते हैं तो इस बात में भी बात निकल जाती है, और जब बात निकलती है तो बहुत दूर तलक जाती है। और ये बात दूर तलक कहाँ चली जाती है? बहुत दूर यूपी से असम में, जहाँ कुछ ही दिनों पहले चुनाव हुए और bjp के इतिहास में पहली बार यहाँ ममता बनर्जी वाला खेला हो गए हो गया। इसीलिए हो गया कि सर्वानंद सोनोवाल की पांच साल की सरकार चली, सबने कहा, अमित शाह ने कहा, bjp के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा, प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा कि सोनोवाल की सरकार ने बड़ा अच्छा काम किया। भाई इतना ही अच्छा काम किया तो चुनाव बाद में हेमंत विश्व शर्मा क्यों मुख्यमंत्री बन गए?
तो ये एक नया फार्मूला निकल गया, आसाम का फार्मूला, कि हम मुख्यमंत्री का चेहरा सामने नहीं रखेंगे, जीत के बाद हम तय करेंगे। अब तक ऐसा ही कहा जाता रहा, मैंने खुद अमित शाह के मुंह से कई बार सुना है कि जब पहली बार हम चुनाव में जाते हैं, पहली बार का मतलब जब वो वहाँ bjp की सरकार नहीं होती, जैसे मान लीजिए हरियाणा में की बात करते हैं, तो उसके बाद जब चुनाव में जीत हो जाती है उसके बाद तय किया जाता है कि नेता कौन होगा। विधायक दल के लोग नेता चुनते हैं। खट्टर साहब को आप सब लोग जानते हैं, मजाक मजाक में कहा भी जाता है किस राज्य में कौन सा खट्टर कब मुख्यमंत्री बन जाए किसी को नहीं पता। तो bjp ने बड़े नए नए नारे गढ़े हैं, जैसे खट्टर वाली बात। तो बात हम फिर करते हैं असम की। सबको पता था bjp में जो भी झारखंड के चुनाव को देख सुन रहे थे कि रघुवर दास की सरकार नहीं बनने वाली है। रघुवर दास की सरकार छोड़िए, रघुवर दास तो अपनी सीट भी नहीं बचा पाए। bjp से ही जो बागी होकर निकले सरयू राय, उन्होंने उनको उन्हीं की सीट पर हरा दिया। और सबको लग रहा था कि सरयू राय रघुवर दास को निपटा सकते हैं, लेकिन फिर भी bjp ने अपना फैसला नहीं बदला। उसी bjp ने असम में बड़ी आसानी से सर्वानंद सोनोवाल की जगह हेमंत विश्व शर्मा को मुख्यमंत्री बना दिया और इस फार्मूले ने bjp के कई नेताओं में उम्मीद जगा दी है। मसलन केशव प्रसाद मौर्य, वो बार बार कह रहे हैं, पिछली बार यानी दो हज़ार सत्रह में जब bjp की सरकार बनी, चौदह साल के वनवास के बाद, सत्ता के वनवास के बाद, तो उसके उसके बाद केशव प्रसाद मौर्य उस वक्त अध्यक्ष हुआ करते थे। उन्हें लग रहा था वो मुख्यमंत्री बन जाएंगे पिछड़े जाति के नेता होने के नाते, पर ऐसा हो नहीं सका। कभी कभी होता है राजनीति में, जैसा दिखता है वैसा होता नहीं है। गोरखपुर से गोरक्षपीठ के महंत yogi adityanath गेरुआधारी जो हैं, जोगिया वेश वाले, वो बन गए मुख्यमंत्री। और तब से मन की पीड़ा केशव प्रसाद मौर्य की कम नहीं हुई है और सत्ता का संघर्ष यूपी में अब भी जारी है इन दोनों के बीच। खैर, हम बात कर रहे थे फिर से शर्मा जी की तरफ। अब शर्मा जी का जिक्र इसीलिए कि अभी भी यूपी के कई नेताओं को लग रहा होगा, चलो भाई शर्मा जी तो डिप्टी सी एम नहीं बन पाए, मंत्री भी नहीं बन पाए, प्रदेश उपाध्यक्ष बन गए हैं, संगठन का काम करेंगे। लेकिन कुछ लोगों के मन में अब भी ऐसा चल रहा है कि शायद अगले साल की शुरुआत में जो वहाँ चुनाव होने वाले हैं तो जातीय समीकरण बिठाने के लिए, सामाजिक संतुलन बनाने के लिए हो सकता है योगी सरकार में उन्हें जगह मिल जाए, यानी लाल बत्ती मिल जाए। पिछले कुछ दिनों से तमाम आयोगों में अध्यक्ष और सदस्य भरे जा रहे हैं, जिस बात की शिकायत की गई थी कि यूपी में कई सारे आयोग में नेताओं को एडजस्ट नहीं किया गया है। आपने गौर किया होगा कि yogi adityanath दिल्ली आए थे और देखिए क्या होता है ना, तस्वीरों से बहुत सारी कहानी कही जाती है, रची जाती है, गढ़ी जाती है और समझाई जाती है। फिर मेरे मन में शर्मा जी का जिक्र आ रहा है। जिस दिन yogi adityanath अमित शाह से मिलने दिल्ली आए थे, या फिर यूं कहें कि उनके घर पर उनसे मिल रहे थे, ठीक उसी समय ये जो शर्मा जी हैं ना, ak sharma जी, वो निषाद पार्टी के अध्यक्ष संजय निषाद के घर पर दिल्ली में मिल रहे थे। कुछ देर बाद संजय निषाद और उनके बेटे प्रवीण निषाद, जो कि bjp के सांसद हैं, दोनों पहुंच गए अमित शाह के घर। तो मैसेज क्या गया?
कि शर्मा जी मैनेजमेंट में लगे हैं, बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। उस बात से ये ये संदेश भी गया कि शर्मा जी को तो जगह मिल सकती है योगी सरकार में, पर वो समझ नहीं पाए इस बात को। आज देखिए जितिन प्रसाद पहुंचे लखनऊ, और लखनऊ पहुंचे तो सीधे कहां हाजिर हुए? वो हाजिर हो गए yogi adityanath के घर, उनका आशीर्वाद लेने। उन्होंने खुद कहा भी इस बात को, आज ही नहीं आशीर्वाद लिया। जब yogi adityanath दिल्ली आए और जब यूपी भवन गए तो सबसे पहले जितिन प्रसाद ही वहां चले गए। जितिन प्रसाद भले ही कांग्रेस की राजनीति ना समझ पाए हो, हालांकि उनके पिता भी कांग्रेस के बहुत बड़े नेता थे, लेकिन bjp आते ही वो bjp की राजनीति को बड़ी तेजी से पकड़ रहे हैं, कहाँ जाना है, कहाँ क्या करना है। एक ब्राह्मण नेता के तौर पर उनकी एंट्री हुई है। तो शर्मा जी का तो काम लग गया। फिलहाल राजनीति में संभावनाएं कभी खत्म नहीं होती हैं, इसीलिए शर्मा जी का करियर क्या होगा मैं नहीं जानता, ये मोदी जी को तय करना है, योगी जी को तय करना। फिलहाल उनका काम लग गया, लग रहा है। अब जितिन प्रसाद का क्या होगा, कहाँ जाएंगे वो, इसके बारे में तमाम कयास लगाए जा रहे हैं। तो हम अभी बात कर रहे थे पीछे कि क्या योगी मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। मैं जितिन प्रसाद का जिक्र इसीलिए कर रहा हूं कि जितिन प्रसाद को क्या किया जाएगा, क्या पार्टी उनसे चुनाव प्रचार करवाएगी? कुछ खबरें आ रही हैं कि उन्हें एम एल सी बनाकर मंत्रिमंडल में लिया जा सकता है। पर एक तरफ ये भी है कि एक संगठन मतलब एक व्यक्ति और एक पद, उस लिहाज से अगर आप संगठन में चले गए शर्मा जी तो मंत्रिमंडल में उनकी जगह नहीं बन पाएगी। यूपी में कुल मिलाकर देखें तो bjp के अंदर एक अजीब तरह की ऊहापोह चल रही है, कुछ भी चीजें क्लियर नहीं है। वो इसीलिए कि कुछ दिनों पहले संगठन के महामंत्री वी एल संतोष गए, पार्टी के प्रभारी और उपाध्यक्ष राधा मोहन सिंह दिल्ली गए, कहा गया फीडबैक लिया जा रहा है। फीडबैक लेने के बाद रिपोर्ट आई, दिल्ली में प्रधानमंत्री मोदी से मिल लिए, अमित शाह से मिल लिए, जे पी नड्डा से मिल लिए योगी जी, उसके बाद लखनऊ पहुंच गए। लेकिन बहुत कुछ बदला नहीं है, कंफ्यूजन अभी खत्म नहीं हुआ है। और फिर से एक बार वी एल संतोष फिर लखनऊ कैंप करने वाले हैं, फिर से राधा मोहन सिंह जाने वाले हैं, फिर से फीडबैक लिया जाएगा। bjp के लिए सबसे बड़ी चुनौती ये है कि अपने घर को ठीक कर ले, और सबसे बड़ी बात कि जब तक आप जाति समीकरण नहीं बिठाएंगे तब तक bjp का अपना घर ठीक नहीं हो पाएगा। तो दो अहम सवाल बच जाते हैं। शर्मा जी का तो भविष्य तय हो गया है, लेकिन और भी जो कई नेता हैं जितिन प्रसाद समेत, और जो उम्मीद और आस लगाए हुए हैं कि हमें कुछ मलाई मिलने वाली है या मिल सकता है, उनका क्या होगा? तो तब तक इंतज़ार करिए कि वी एल संतोष और राधा मोहन सिंह जब लौट के आते हैं उसके बाद क्या नई तस्वीर या कई रिपोर्ट से क्या नया नया खाका सामने आता है। आज के लिए बस इतना ही, फिर आप सबसे मुलाकात होगी। नमस्कार।